शुरुआत दो लाइनों से करूंगी कि तेरे वादों पर मैंने नीलामी अपनी दी, तेरे वादों पर मैंने नीलामी अपनी दी, ये कैसी मोहब्बत है जाना जिसमें हर मोड़ पर कुर्बानी मैंने दी। एक ये देखिएगा कि अंजाम मोहब्बत से डरते हो, अंजाम मोहब्बत से डरते हो, फिर क्यों उसके हुस्न पर मरते हो। अंजाम मोहब्बत से डरते हो, फिर क्यों उसके हुस्न पर मरते हो, जब निभा ही नहीं पाओगे वास्ता उससे, जब निभा ही नहीं पाओगे वास्ता उससे, फिर क्यों इज़हार मोहब्बत करते हो। एक ये मतलब हमारे सोसाइटी में अभी भी एक सेक्शन है जिसके बारे में मतलब हर कोई बात नहीं करता। एक ऐसा हिस्सा है, एक ऐसा पार्ट है जो मतलब बहुत सबको पता है वो मौजूद है, लेकिन कोई उसके बारे में बात नहीं करता। तो मैंने उसी के ऊपर कुछ लिखा है कि मेरे जिस्म का टुकड़ा बिकता है बाज़ारों में, मेरे जिस्म का टुकड़ा बिकता है बाज़ारों में, लगती है बोली मेरी रूह की हज़ारों में। तो इसी में आगे है कि तवायफ तो कभी धंधे वाली कहलाती हूँ, तवायफ तो कभी धंधे वाली कहलाती हूँ, लोगों के लिए मैं वैश्या भी बन जाती हूँ। मिटाती हूँ प्यास उनकी अपने जिस्म से, मिटाती हूँ प्यास उनकी अपने जिस्म से, फिर अगले ही पल बदचलन कहलाती हूँ, फिर अगले ही पल बदचलन कहलाती हूँ। लगती बोली मेरे जिस्म की रातों में, लगती बोली मेरे जिस्म की रातों में, तो कभी बिकती मैं पहली मुलाकातों में, तो कभी बिकती मैं पहली मुलाकातों में। खून का कतरा बहता रहा बहता रहा, खून का कतरा बहता रहा बहता रहा, मिटती कहानी मेरे गर्भ की निपातों में, मिटती कहानी मेरे गर्भ की निपातों में। महफिलें सजती हैं इनकी मेरे नाम से, महफिलें सजती हैं इनकी मेरे नाम से, फिर क्यों बदनाम करते मुझे मेरे काम से। महफिलें, बहुत शुक्रिया, महफिलें सजती हैं इनकी मेरे नाम से, फिर क्यों बदनाम करते मुझे मेरे काम से। मेरी मजबूरी मुझे यहाँ खींच कर लाई है, मेरी मजबूरी मुझे यहाँ खींच कर लाई है, फिर क्यों तोलते ये मुझे मेरे काम से, फिर क्यों तोलते ये मुझे मेरे काम से। ना इज्जत मिली ना मोहब्बत मिली, ना इज्जत मिली ना मोहब्बत मिली, मिली तो जिस्म की कीमत मिली। ना इज्जत मिली ना मोहब्बत मिली, मिली तो जिस्म की कीमत मिली। खरीदने आते हैं कई तलबगार मुझे, खरीदने आते हैं कई तलबगार मुझे, पर जब मुड़ के देखा तो सिर्फ नफरत मिली। जब मुड़कर देखा तो सिर्फ नफरत मिली। कहने को तो सब मेरे अपने ही थे, कहने को तो सब मेरे अपने ही थे, पर इन बंद आंखों में मेरे सपने भी थे। कहने को तो सब मेरे अपने ही थे, पर इन बंद आंखों में मेरे सपने भी थे। एक भूख के खातिर बेच दिया था मेरे अपनों ने मुझे, एक भूख के खातिर बेच दिया था मेरे अपनों ने मुझे। क्या करूं बेटी होकर मुझे दुख ना अपने ही थे, क्या करूं बेटी होकर मुझे दुख ना अपने ही थे। एक राह चलता मुसाफिर पूछ बैठा मुझसे, एक राह चलता मुसाफिर पूछ बैठा मुझसे कि तू जिस्म का सौदा कर बैठी, ऐसी भी क्या तेरी दरकार है। एक राह चलता मुसाफिर पूछ बैठा मुझसे कि तू जिस्म का सौदा कर बैठी, ऐसी भी क्या तेरी दरकार है। जवाब मिला, काम यही है मेरा, पैसों की मार है। काम यही है मेरा, पैसों की मार है। क्या करूं साहिब, घर पे बच्चे बीमार हैं, घर पे बच्चे बीमार। एक आखिरी गजल सुनाना चाहूंगी कि किसी को गरीब तो किसी को अमीर बनाता है, किसी को गरीब तो किसी को अमीर बनाता है, खुदा हर किसी का अपना ज़मीर बनाता है, खुदा हर किसी का अपना ज़मीर बनाता है। बेच खाई इंसानियत चंद पैसों की खातिर, बेच खाई इंसानियत चंद पैसों की खातिर, खुदा इंसाफ के नाम पर एक मंदिर बनाता है, खुदा इंसाफ के नाम पर एक मंदिर बनाता है। एक बेटा माँ के आंचल में पला, एक बेटा माँ के आंचल में पला, तो एक बेटी कोख में मारी गई। एक बेटा माँ के आंचल में पला, तो एक बेटी कोख में मारी गई। खुदा हर किसी की अपनी तकदीर बनाता है, खुदा हर किसी की अपनी तकदीर बनाता है। पलट सके अपनी किस्मत को अपनी मेहनत के दम से, पलट सके अपनी किस्मत को अपनी मेहनत के दम से, खुदा हर किसी को इतना बेनज़ीर बनाता है, खुदा हर किसी को इतना बेनज़ीर बनाता है। कभी घमंड ना करना अपनी दौलत शोहरत पर, कभी घमंड ना करना अपनी दौलत शोहरत पर, वक्त बदले तो राजा को भी फ़कीर बनाता है। बहुत शुक्रिया।